या बच्चों को कहता हूँ कि आप केक मत काटो, क्यों नहीं काटो तो बहुत साल पहले मैंने अगवारे में एक आर्टिकल पढ़ाता कि भारत दुनिया का एक लौता ऐसा देश है, जहां 500 से ज़्यादा प्रकार की मिठाईया बनती है, उस देश में जब कोई उत्सव होता ह हम नहीं गाड़ी खरीदते हैं, हमारे एंगेजमेंट हो रही है, सगाई हो रही है, शादी हो रही है, बच्चे का जनल दिन है, तो हम केक लेके आ रहे हैं, और आप देखें, वेस्ट के पास मिठाई के नाम पर क्या है, केक है, पुडिंग है, पेस्ट्री है, पास्सों से जादा प्रकार की मिठाईया हैं हमारे पास, आप बाकी दिन खाईए कोई दिक्कत ने लिए, उत्सव वाले दिन आप केक खरीद के ला रहे हैं, ये गुलाब मन सकता है, फिर वो टोपुचंद की तरह उपर टोपा रख रहे हैं अपने उपर, फिर आप हैपी बड़्डे आप सौ साल देखें, पश्चियम शर्दाशतम, जीवेम शर्दाशतम, शिडवयाम सौ साल तक सुने, भूय श्चा शर्दाशतात, आप सौ साल तक रहें, ऐसे हमारे वेद में जबरदस मंत्र लिखे हैं और वाँ हैपी बड़्डे टू यू की ताली ठोक रहें, तो ये सिखता है जब अंग्रेज के बच्चे को हमने वो टोपा लगाते देखा, वो केक काटते देखा, मुंबत्ती बुजा के उसका धुआ सुंगते देखा, तो हम उसे ये सीख गया और ये पागलपन करने लगे, हमें शोबा नहीं देता, हमारी काटने की बाटने की परमपरा ये हमारा घी का दिया जलाने की परमपरा